मोधी सरकार ने अतिहासिक कदम उठाते हुए जम्मू कश्मीर को विशेश अधिकार देने वाले अनुछे 370 को खत्म कर दिया है इस फैसले के बाद तरह तरह की प्रतिक्रियां सामने आ रही है पाकिस्तान में भी हल्चल तेज हो गई है इसी बीट पाकिस्तानी एक्ट्रस वीना मलिक ने इंडियन आर्मी के लिए कुछ ऐसा ट्वीट किया जिसे सुनकर आपका भी खून खौल उटेगा क्या है पूरा मामला देखे इस सिपोर्ट में वीना मलिक वैसे तो पब्लिसिटी की भूग में कुछ भी कर गुजरने को तयार रहती है कुछ ऐसा ही उन्होंने इस बार भी किया है लेकिन इस बार वीना मलिक ने सारी हदे पार कर दी अब हम आपको बताते हैं कि क्या किया है वीना ने दरसल वीना ने अपनी Twitter अकाउंड पर इंडियन आर्मी पर भद्धा कमंट करते हुए ट्वीट किया तो दा इंडियन बुटैलिटी इन कश्मीर और हेस्टैट में लिखा इंडियन आर्मी इंकश्मीर इंडियन आर्मी वीना ने स्ट्वीट के साथ एक तस्वीर भी शेयर की लोगों को वीना का सोशल स्टेटस पसंद नहीं आया स्ट्वीट के बाद वीना गोट रोल किया जाने लगा वीना को यूजर सुनके एक्स बॉइफरेंड अश्मित पटेल को याद कराते हुए कामेंट कर रहे है किसी यूजर ने वीना को गरीब देश की सनी लियोनी बताया है आपको बता दे ये वही वीना मलिक है जो कभी हमारे देश में आकर अपना पेट पालती थी और आज नागिन की तरह अपने मूँ से जहर उगल रही है खैड़े पाकिस्तानियों के खून में है जिस थाली में खाते हैं उसी में छेद करते हैं वीना मलिक भी उसी परंपरा को निभा रही है वीना मलिक ने कश्मीर में भारती सेना को लेकर एक और ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने कहा भारती सेना ऐसे अत्याचारों का सहारा लेकर कश्मीरियों को उनके आत्मेंड़ने के अधिकार से नहीं रोक सकती स्वतंत्रता कश्मीरी लोगों का मौलिक अधिकार है और कोई भी उन्हें बल के प्रयोक से उनके मूल अधिकार से वंचित नहीं कर सकता वीना मलिक के स्वीट को लेकर भी उन्हें सोशल मीडिया पर काफी ट्रोल किया गया था वीना मलिक पॉब्लिसिटी की भूग में कुछ भी कर सकती है खैर जम्मू कश्मीर से धारा 370 को खत्म कर दिया गया है ऐसे मैं आप भी खुश्या मनाईए और देखते रहे ये उपीनिन पोस्ट इंटनेटीव साथी हमाई टैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं